लाखों पेंशन भोगियों के लिए बड़ी खुशखबरी, सरकार ने शुरू की नई सेवा, सेवानिवृत्ति से पूर्व ही जारी हो जाएगा पेंशन पेमेंट ऑर्डर। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी अच्छी और महत्वपूर्ण जानकारी उत्तर प्रदेश के लाखों पेंशन भोगियों के लिए और सरकारी कर्मचारियों के लिए। तो खबर के अनुसार Retirement के कगार पर पहुँच रहे राज्य कर्मचारियों को अब अपनी पेंशन स्वीकृत कराने के लिए भाग दौड़ नहीं करनी होगी। रविवार को लोक भवन सभागार में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वित्त विभाग की ओर से विकसित कराए गए e-Pension Portal का उद्घाटन किया। E-Pension Portal के जरिए पेंशन के आवेदन और स्वीकृति की पूरी प्रक्रिया को मानव हस्तक्षेप व कागज रहित, समयबद्ध और पारदर्शी बनाया गया है। इसके माध्यम से कर्मचारी का पेंशन पेमेंट ऑर्डर यानी कि PPO उसके Retirement से 3 महीने पहले जारी कर दिया जाएगा। योगी ने कहा कि इस पोर्टल से 11.5 लाख राज्य कर्मचारी लाभान्वित होंगे। उत्तर प्रदेश वह पहला राज्य है जिसने अपने पेंशन धारकों को यह सुविधा उपलब्ध कराने का कार्य किया है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि अभी तक राज्य कर्मचारियों को अपने Retirement के आखिरी 6 महीने में पेंशन के कागजात पूरे करने के लिए पापड़ बेलने पड़ते थे। उन्हें शायद इसलिए बुरा नहीं लगता था क्योंकि आने जाने अनजाने उन्होंने भी दूसरे कर्मचारियों को उनकी पेंशन स्वीकृति के लिए परेशान किया होगा। अब e-Pension Portal के माध्यम से पेंशन स्वीकृति की प्रक्रिया को मानव हस्तक्षेप व कागज रहित बनाने के साथ इसमें लेन देन और भ्रष्टाचार की गुंजाइश खत्म कर दी गई है। आने वाले समय में रिटायर होने वाले कर्मचारियों को पेंशन के लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा। पेंशन स्वीकृति में यदि कर्मचारी के विवरण का सत्यापन सही तरीके से नहीं किया गया है तो इसके लिए अधिकारी जिम्मेदार होंगे। मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि e-Pension Portal जीवन को सुगम यानी कि ईज ऑफ लिविंग बनाने की दिशा में राज्य सरकार का एक और महत्वपूर्ण कदम है। तो इस तरीके से काफ़ी अच्छा कदम ये उठाया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कि अब राज्य के सभी कर्मचारियों को सेवानिवृत्ति के 3 महीने पहले ही उनका पेंशन पेमेंट ऑर्डर जारी कर दिया जाएगा और इसके लिए राज्य सरकार ने नई e-Pension Portal सेवा की शुरुआत की है। तो राज्य सरकार के द्वारा उठाए गए इस कदम के बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएँ। इस video को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर लें हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।